So welcome back everyone, my name is Sayan Ghosh. चलिए शुरू करते हैं आज का एनालिसिस, जहाँ पे स्टडी करने वाले कि कल के दिन ट्यूसडे के दिन NIFTY प्लस bank nifty में क्या Trade प्लान हो सकता है। साथ ही साथ आज कुछ Stocks भी देख लेंगे कि जहाँ पे कुछ अच्छा बुलिश या बेरिश अपॉर्चुनिटी हमें देखने को मिल सकता है फॉर ट्यूसडे। ओके, सबसे पहले हम यहाँ पे स्टार्ट करेंगे bank nifty से। यहाँ पे हमने ओपन किया bank nifty का डेली टाइम फ्रेम का चार्ट। तो डेली टाइम फ्रेम के हिसाब से हमने रिसेंटली स्टडी किया था। अगर मैं इस लाइन को हटा देता हूँ, हमने कहीं ना कहीं यहाँ पे स्टडी किया था कि मार्केट मोस्ट पॉसिबल चांस एक बुलिश मोमेंट दे सकता है। कैंडल स्टिक देख के हमें यही लग रहा था, this is called a proper candlestick analysis. हमें यही लग रहा था कि मार्केट बुलिश जाएगा, ऊपर गया, फिर स्लो एंड स्टडी नीचे आया, बट कोई भी कैंडल इसने रेड नहीं बनाया। अगेन हम यही डिस्कस कर रहे थे कि बायर्स अभी तक प्रेजेंट है। फिर मार्केट ने कहीं ना कहीं यहाँ पे एक रेंज बनाया। फिर जैसे हमने देखा कि हमने ये डिस्कस पहले कर लिया था कि अगर रेंज ब्रेकआउट होता है तो मार्केट में अच्छा खासा मूव देखने को मिल सकता है, राइट। तो वही हुआ, मार्केट ने जैसे मूव दिया, आज के दिन मार्केट ने गैप ओपनिंग देके ऊपर ही क्लोज दे दिया। अगर हम ओवरऑल ट्रेंड का बात करें, market is maintaining an up trend, right. कहाँ तक मार्केट अप ट्रेंड मेंटेन कर सकता है, मार्केट क्या और ऊपर जा सकता है? यस, चांसेस आर देयर और ऊपर जा सकता है। अगर मैं आपको एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करता हूँ, एक्सपेक्टेड है कि मार्केट शायद से यहाँ तक आ सकता है। ये लेवल है ऑलमोस्ट, uh, 48,000 लेवल, ठीक है, ऑलमोस्ट 48,000 लेवल तक का मार्केट के पास पोजीशन बाकी है। इसके बाद शायद से मार्केट फर्दर डिसाइड करे कि मैं थोड़ा पुल बैक लेके फिर ऊपर जाऊँ, ये पॉसिबिलिटी हो सकता है, ठीक है। इंस्टेंट सेलिंग या इंस्टेंट सेलर्स मार्केट में जो एंट्री करेंगे वो इस लेवल के नीचे करने वाला है, ठीक है। ये लेवल कौन सा है? ये लेवल है 47,300, 47,400 लेवल। जब तक इसके नीचे मार्केट प्रॉपरली नहीं आता, हम कोई भी बेरिश अपॉर्चुनिटी यहाँ पे नहीं देखने वाले, ठीक है। ये चलो डेली टाइम फ्रेम का एनालिसिस हो गया। अब क्विकली देख लेते हैं कि 15 मिनट टाइम फ्रेम में नेक्स्ट दिन के लिए मार्केट क्या प्लान हो सकता है। इवन आज का मार्केट भी देख लेते हैं। आज का मार्केट में देखेंगे। अच्छा, आप लोग मुझे कमेंट बताना, मैंने आज जानबूझ के, अ, आज सुबह जो वीडियो मैं बनाता हूँ अपने TELEGRAM चैनल में वो नहीं बनाया, मैंने जानबूझ के नहीं बनाया। मैं देखना चाहता था कि आप लोग का एनालिसिस कैसा है, आप लोग अपना एनालिसिस ठीक से कर सकते हो कि नहीं कर सकते हो, क्योंकि आज का market this was almost 80% predicted. ये आपको पहले ही बताया था मैंने कि जब तक फर्स्ट 15 मिनट का कैंडल उसका हाई या लो ब्रेक नहीं करता तब तक हमें कोई ट्रेड लेना ही नहीं है। In fact today was a option selling day. आज ऑप्शन सेलर्स को बहुत अच्छा प्रॉफिट देखने को मिला था। इवन मुझे कई स्क्रीनशॉट मिला है, कई सारे स्टूडेंट ने स्क्रीनशॉट भेजा भी था कि सर मैंने option selling किया। देखो यही होता है आपको आइडेंटिफाई करना कि किस दिन option selling करना है, किस दिन option buying करना है। जब भी देख रहे हो 15 मिनट का टाइम फ्रेम ब्रेकआउट नहीं हो रहा, आराम से option selling स्ट्रेटजी बनाओ। और मार्केट ने इतना हाई कैप ओपनिंग दिया, इसने हाई भी ब्रेक कर दिया अपना, उसके बाद जो नेक्स्ट हाई बनाया ना उसके ऊपर जा रहा है ना इसके नीचे आ रहा है, तो ऑब्वियसली यहाँ पे साइडवेज जाने का चांस मैक्सिमम रहता है। तो जब भी साइडवेज जाता है हम यहाँ पे option selling का ही स्ट्रेटेजी देखते हैं, राइट। अब यहाँ पे हम कुछ Support resistance देख लेते हैं कि मार्केट फिलहाल कौन सा Support resistance बना रहा है। ऑलमोस्ट इसने 47,600, ठीक है, यहाँ पे है 47,600 का एक रेजिस्टेंस बना रखा है। अगर हम आज के सपोर्ट का बात करें, डाउन साइड में 47,400 के आसपास, 400 एक्चुअली यहाँ है, आप 450 बोल सकते हो, मैं 400 ही कंसिडर कर रहा हूँ। 600 से 400 के आसपास मार्केट एक Support resistance लेवल है, इसे रेंज के अंदर रहने का कोशिश कर रहा है। एक बार हम लोग यहाँ पे option chain देख लेते हैं। option chain हमें क्या बता रहा है यहाँ पे, आ, देखो एज पर option chain, यहाँ पे option chain ओपन किया in sensible, as per option chain 47,500 यहाँ पे बायर्स और सेलर का तगड़ा फाइटिंग चल रहा है, ठीक है। अब कल के दिन हमें देखना है कि अपसाइड में अगर मार्केट 47,650 के ऊपर भी सस्टेन करता है, then there will be a most possible scenario market 47,800 आ सकता है। और अगर ये लेवल ब्रेक किया तो एक ह्यूज रेजिस्टेंस हमें देखने को मिलेगा 48,000 के आसपास। ओके, अगर मार्केट सर नीचे आ गया 47,400 ब्रेक कर गया तो कहाँ पे जा सकता है? देखो फिलहाल मुझे कोई स्ट्रॉन्ग सपोर्ट तो देखने को नहीं मिल रहा, बट अगर हम ध्यान से देखें एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है सीधा 47,000, मतलब कल के दिन अगर मार्केट बाई चांस 47,400 के नीचे फॉल करता है तो हमें डायरेक्ट मार्केट फॉल करने को मिल सकता है, मतलब डायरेक्ट एक सपोर्ट हमें देखने को मिल सकता है 47,000 तक के लेवल के आसपास। तो यहाँ तक का मोमेंटम मार्केट कर सकता है। ये जस्ट हमने डेटा देख के किया। अब वापस आते हैं यहाँ पे अपना चार्ट फॉलो करेंगे, प्राइस एक्शन देखेंगे, प्राइस एक्शन वाइज यहाँ पे क्या लग रहा है। देखो तीन टाइप का ओपनिंग होता है मार्केट में हर बार। और एक और पॉइंट आपको बोलना चाहूँगा, दिस इज ऑलमोस्ट हर कोई जानता है, ये ऑलमोस्ट हर कोई जानता है, that is market 70 to 80% of the time sideways होता है। आपको जस्ट वेट करना होता है कि मार्केट कब हाई या लो ब्रेक करे, जब मार्केट एक ट्रेंडिंग मूव कर सकता है, ठीक है। तो यहीं पे हम देखेंगे कि कल के दिन मार्केट कैसा ओपन करेगा, उस हिसाब से अपना प्लानिंग हमें करना है। देखो क्लोजिंग कहाँ दिया है 47,550 की 560 के आसपास, एकदम ऑलमोस्ट दोनों लेवल के एकदम बीचों बीच। तीन टाइप का ओपनिंग हो सकता है, गैप अप साइडवेज और गैप डाउन। फॉर एग्जाम्पल कल हमने देखा 47,700 के आसपास ओपन हो रहा है, ओपन होते ही मार्केट सीधा सेलिंग करके फिर अपना हाई ब्रेक करता है, ठीक है, प्रॉपरली अपने हाई के ऊपर सस्टेन करता है। मैं इस टाइप का सिनेरियो नहीं बोल रहा, मैं इस टाइप का सिनेरियो बोल रहा हूँ कि नीचे आया फॉल करके फिर अपना हाई ब्रेक करा। अगर ऐसा कोई सिनेरियो होता है then only we can go for a some bullish momentum, हम यहाँ पे कोई बुलिश अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। और एल्स अगर मार्केट यहाँ ओपन होने के बाद इस लेवल के नीचे कोई पैटर्न बनाता है बीरिश का, तो हम छोटा सा बीरिश अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। Don't go for bigger bearish trend because slight selling आ सकता है, मेजर सेलिंग आने का पॉसिबिलिटी थोड़ा कम हो जाएगा गैप अप के बाद। अच्छा, एक और पॉइंट है, that is अगर मार्केट ह्यूज गैप ओपनिंग होता है, ध्यान से सुनना, आज का मार्केट भी ह्यूज गैप ओपनिंग का सीन था। अगर मार्केट ह्यूज गैप ओपनिंग होता है, फॉर एग्जांपल यहाँ पे कहीं पे ओपन हो गया, सीधा सीधा 48,000 के आसपास। आपको सिंपल वेट एंड वॉच करना है फर्स्ट 15 मिनट कैंडल का। अगर मार्केट उसके नीचे या उसके ऊपर सस्टेन करने की कोशिश करता है तभी कोई ट्रेड अपॉर्चुनिटी लेंगे, नहीं तो हम यहाँ पे as an option seller sideways market का फायदा उठा सकते हैं। ओके, आई होप यहाँ तक क्लियर हुआ। अब देखते हैं कि सर अगर मार्केट इस रेंज के आसपास ओपन हो गया तब क्या करना है। देखो अगर मार्केट यहीं कहीं ओपन होता है, हमें एकदम सिंपल वेट एंड वॉच करना है। किस चीज़ का, अपसाइड में अगर ये 47,700 के ऊपर सस्टेन करता है then we can go for some bullish opportunity. और अगर मार्केट नीचे की तरफ 47,400 के नीचे सस्टेन करे, हम यहाँ पे बेरिश अपॉर्चुनिटी के लिए जा सकते हैं। आई होप आपको मैंने टारगेट थोड़ी देर पहले बता दिया था एज पर option chain, तो उस टारगेट के लिए आप बैठ सकते हो। और प्लीज़ मेरे किसी भी वर्ड को ऐसा रिकमेंडेशन ट्रीट मत करना, मैं यहाँ पे जस्ट एक एनालिसिस दे रहा हूँ, आपको डेटा बता रहा हूँ, यहाँ पे आपको प्रॉपर एक्सप्लेन कर रहा हूँ। तो प्लीज़ मेरे किसी भी वर्ड को ऐसा रिकमेंडेशन ट्रीट मत करना। आप भी अपना एनालिसिस करो, अगर आपका एनालिसिस मैच करता है उस हिसाब से आप अपना ट्रेड अपॉर्चुनिटी देख सकते हो। फाइन, ये तो था गैप अप और साइडवेज। हम देखते हैं कि सर अगर मार्केट गैप डाउन ओपन हो गया, एकदम पूरा हाल हो गया मार्केट में गैप डाउन, तब क्या करना है। देखो अगर मार्केट गैप डाउन ओपन होता है, आपको फर्स्ट 15 मिनट कैंडल देखना है। अगर 15 मिनट कैंडल के नीचे मार्केट सस्टेन किया, मतलब फर्स्ट 15 मिनट कैंडल के लो के नीचे आपको लो मार्किंग करना है। अगर उसके नीचे मार्केट कोई बेरिश अपॉर्चुनिटी बनाता है तब हम कोई बेरिश अपॉर्चुनिटी का प्लानिंग यहाँ पे कर सकते हैं। ठीक है, आई होप यहाँ तक क्लियर हो गया। तो ये हमने एनालिसिस किया bank nifty में। Don't go for a bigger target, क्योंकि अभी जिस हिसाब से मार्केट चल रहा है 48,000 के आसपास मार्केट में एक रेजिस्टेंस है, तो अगर बाइंग आता भी है तो पॉसिबल है कि वहाँ से मार्केट फर्दर थोड़ा सेलिंग अपॉर्चुनिटी दे दे। तो प्लीज़ वेट एंड वॉच, जब तक आपको कोई अपना पैटर्न नहीं मिलता तब तक कोई भी हम ट्रेड अपॉर्चुनिटी यहाँ पे नहीं ले सकते। अब आते हैं NIFTY में। NIFTY का मार्केट तो और अच्छा था आज, इसने सुबह सुबह ही कंफर्मेशन कर दिया भाई मैं ब्रेक नहीं कर रहा। क्या ब्रेक नहीं कर रहा, मैं लाइफ टाइम हाई ब्रेक नहीं कर रहा। हाँ, इसने सेकेंड 15 मिनट कैंडल में कोशिश किया था बट उसके ऊपर सस्टेन नहीं किया, फिर कंटिन्यू मार्केट इसी रेंज के अंदर रह गया। अगर हम देखें यहाँ पे एक सपोर्ट है 22,450 और अपसाइड में है 22,520। ऑलमोस्ट यहाँ पे हम देखेंगे 70 पॉइंट के रेंज के अंदर ही मार्केट रह गया। तो today's day was a option seller day. Option seller यहाँ पे अच्छा खासा पैसा कमा सकते थे। ठीक है, अब हम फर्दर आगे बढ़ते हैं, अब देखते हैं कि मार्केट कल के दिन क्या परफॉर्म कर सकता है। अगेन हमें चेक करना पड़ेगा कि मार्केट ओपन कहाँ होता है। देखो जस्ट बिकॉज 22,520 या 525 लेवल एक लाइफ टाइम हाई है, अगर हमें मार्केट बहुत ज़्यादा गैप ओपनिंग मिलता है, बहुत ज़्यादा नहीं, अगर क्लोजिंग दिया इसने 470 के आसपास, 22 470, अगर 100 पॉइंट में गैप ओपनिंग देता है काइंड ऑफ दिस लेवल, आपको बस वेट एंड वॉच करना है कि फर्स्ट कैंडल जो भी बना रहा है, जो भी फर्स्ट कैंडल बना रहा है, अगर नेक्स्ट धीरे धीरे मार्केट उसके ऊपर कोई स्ट्रॉन्ग कैंडल क्लोजिंग देता है तभी जाके हम कोई बुलिश प्लानिंग करेंगे, नहीं तो मार्केट साइडवेज होने का पॉसिबिलिटी अगेन हो जाएगा। ठीक है, प्लानिंग मैं ये भी नहीं बोल रहा कि उसके ऊपर क्लोजिंग आते ही बाई कर लो, नहीं नहीं, ऐसा कोई पैटर्न नहीं होता, ऐसा कोई स्ट्रेटेजी भी नहीं होता है। आप अगर स्ट्रेटेजी सोच भी रहे हो, आ, मैं यहाँ पे बोल देता हूँ, कई लोग ऐसा स्ट्रेटेजी बना के बैठते हैं कि ओ आर बी स्ट्रेटेजी या ओपन रेंज ब्रेकआउट स्ट्रेटेजी ये स्ट्रेटेजी इज़ वेरी कॉमन, ये इंट्राडे में बहुत लोग यूज़ करते हैं, बट कहीं ना कहीं इसका लूप होल है। क्या लूप होल है? अगर आप यहाँ पे बाय करने जा रहे हो, क्या आपको लगता है कि हर रिटेल पार्टिसिपेंट वहाँ पे प्रॉफिट कर सकता है? कभी नहीं, क्योंकि बिगर प्लेयर्स को पता रहता है कि this is a common strategy people are using, वो वहाँ पे ह्यूज क्वांटिटी सेल बढ़ा सकता है। कहीं ना कहीं हम as a retail participant correct support resistance भी देखते नहीं है, मेजर Support resistance भी हम कभी देखते नहीं है, तो कहीं ना कहीं मार्केट रेजिस्टेंस बना के नीचे फॉल कर देता है। तो प्लीज़ वैसा स्ट्रेटेजी मत फॉलो किया करो जहाँ पे डायरेक्ट ब्रेकआउट हो रहा है। I generally सजेस्ट कि जब भी मार्केट में कोई ब्रेकआउट होता है उसके बाद अगर मार्केट को रीटेस्ट करके जा रहा है तब आप कोई अपॉर्चुनिटी देख सकते हो, ठीक है। वहाँ पे आपका स्टॉप लॉस भी छोटा होगा, एक कंसिडरेबल अमाउंट ऑफ रिस्क भी आप वहाँ पे रख सकते हो, उस हिसाब से आपको प्रॉफिट देखने का चांस भी मिल सकता है, ठीक है। तो ये हमने कहीं ना कहीं NIFTY को स्टडी कर लिया। अब देखते हैं कि अगर सर मार्केट कल इसी रेंज के अंदर ओपन हो गया तो क्या करना है। देखो अगेन, अगर इसी रेंज के अंदर ओपन होता है, अगर कोई हाई या लो ब्रेक नहीं करता, आज का हाई और आज का ही लो, तब तक तो बिंदास हम option selling का अपॉर्चुनिटी देखेंगे। जैसे ही मार्केट अपसाइड में 530 या 550 के ऊपर भी सस्टेन करता है तब हम slow and steady bullish opportunity देख सकते हैं, just because it is an life time high. Please stop loss trail करके आपको बैठना पड़ेगा कि अगर अपसाइड से कोई सेलिंग आता है तो बहुत तेज़ी से सेलिंग आने का पॉसिबिलिटी रहेगा, ठीक है। I hope यहाँ तक क्लियर हो गया। अब देखते हैं कि सर अगर मार्केट साइडवेज ओपन होने के बाद डाउन साइड में 22,440 या 22,400 के नीचे आता है ऑलमोस्ट इस लेवल, तो क्या करना है। देखो एक बार छोटा सा हम option chain देख लेते हैं कि option chain हमें क्या बता रहा है। अच्छा चलो, option chain वाइज हमें Support resistance कहाँ देख रहे हैं। option chain वाइज बहुत तगड़ा फाइटिंग चल रहा है 22,500 के आसपास, फाइन। रेजिस्टेंस देखेंगे 22,600 में स्लाइट रेजिस्टेंस है। सपोर्ट का बात करें तो 22,300 में स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। मतलब अगर कल के दिन थोड़ा सेलिंग आता है तो मार्केट 22,300 तक का फॉलिंग दिखा सकता है, और अगर मार्केट ऊपर जाता है तो 22,600 will be treated as first resistance. मतलब 300 कहाँ पे है, 300 ऑलमोस्ट इस लेवल के आसपास। मतलब कल अगर ये 400 के नीचे सस्टेन कर गया 22,400 के नीचे, तो पॉसिबल है कि कल के दिन हमें 300 का लेवल भी देखने को मिल सकता है, ठीक है। This is just an analysis, मेरे किसी भी वर्डिंग को ऐसा रिकमेंडेशन ट्रीट मत करना, जस्ट आप ये अपना एनालिसिस यहाँ पे किया करो। यहाँ पे हमने देख लिया गैप अप और साइडवेज। अब देखते हैं कि सर अगर मार्केट गैप डाउन ओपन हो गया तो क्या करना है। देखो अगर मार्केट गैप डाउन ओपन होता है आपको डाउन साइड में 22,400 का मार्किंग करना पड़ेगा। अगर मार्केट उसके नीचे सस्टेन किया तब हम बियरिश अपॉर्चुनिटी, और अगर मार्केट उसके ऊपर सस्टेन करता है डाउन साइड में, मतलब ऊपर की तरफ से अगर ये ट्रेंड लाइन के ऊपर सस्टेन करता है तो हम एकदम लाइफ टाइम हाई तक का एक टारगेट के लिए बुलिश अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। अगर इसके ऊपर सस्टेन किया तो, नहीं तो मार्केट साइडवेज होने का पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा होगा। ओके, आई होप यहाँ तक क्लियर हो गया। तो हमने यहाँ पे एक बार डीपली एनालिसिस कर लिया NIFTY प्लस bank nifty को, डेटा एनालिसिस भी कर लिया यहाँ पे।
तो अगर अभी तक आप वीडियो देख रहे हो तो प्लीज़ अभी के अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, साथ ही साथ वीडियो को लाइक भी करो और मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि आज आपका ट्रेडिंग कैसा गया, क्या आपने option buying किया ना option selling किया, क्या आपने आज Stocks में ट्रेड किया ना किसी भी फ्यूचर ऑप्शन स्क्रिप्ट में ट्रेड किया। तो डिटेल्स में बताना तो मुझे पता चले कि आप भी ट्रेडिंग कर रहे हो और कौन से सेगमेंट में ट्रेड कर रहे हो। फाइन, चलो अब आगे बढ़ते हैं। अब कुछ Stocks देखेंगे जो Stocks हम अपने वॉच लिस्ट में रख सकते हैं फॉर टुमारो। सबसे पहला स्टॉक यहाँ पे हम जो ऑब्जर्व कर रहे हैं that is Clean Science and Technologies. यहाँ पे अगर आप चार्ट पैटर्न देखो तो टाइप ऑफ एक ट्रायंगल पैटर्न फॉर्मेशन हो रहा है। थर्टी मिनट टाइम फ्रेम में ये चार्ट ओपन है, यहाँ पे एक रेजिस्टेंस फॉर्म हो रहा है, right. This is around one three five five level. तो अगर कल के दिन मार्केट वन थ्री फाइव फाइव के ऊपर सस्टेन करता है तो हम यहाँ पे एक बुलिश अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। और डाउन साइड में वन थ्री फोर जीरो लेवल है, अगर इस लेवल के नीचे सस्टेन करता है तो हम कोई बीरिश अपॉर्चुनिटी भी यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, आई होप यहाँ तक क्लियर हो गया। आ, उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो बिगर चार्ट पैटर्न दिख रहा है, एक है कोई पैटर्न है, इसका नाम मैं नहीं बोलूँगा, इसका नाम आपको बोलना पड़ेगा कि इस पर्टिकुलर पैटर्न का नाम क्या है। और इसी पैटर्न के अंदर अगेन एक ट्रायंगल पैटर्न देखने को मिल रहा है, मतलब pattern within a pattern. Stock का नाम है टाटा कम्युनिकेशन। बहुत अच्छा बड़ा रेंज में मार्केट को एक मूवमेंट करने की कोशिश कर रहा है। तो कल के दिन सिंपल है, ये आप हाई मार्किंग करना है इसका, जो यहाँ पे एक रेजिस्टेंस आ रहा है। अगर कल के दिन इस रेजिस्टेंस के ऊपर मार्केट सस्टेन करता है, कोई बुलिश मोमेंटम दिखाता है, वॉल्यूम सस्टेन करता है, तब हम कोई बुलिश अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। मोस्ट पॉसिबल चांस है अपसाइड में बहुत अच्छा मोमेंटम मिलेगा। और डाउन साइड में जब आज का जो मार्केट का जो लो था उसको मार्किंग कर सकते हो। अगर मार्केट इसके नीचे जाता हुआ दिखता है तो फिर यहाँ पे बहुत अच्छा बेरिश अपॉर्चुनिटी भी देखने को मिल सकता है। आज का रेजिस्टेंस और आज का सपोर्ट, इन दोनों लेवल के ऊपर नीचे ही हमें कोई बुलिश या बेरिश अपॉर्चुनिटी देखने को मिल सकता है। फाइन, तो एक आज का फिर लास्ट स्टॉक स्टडी करेंगे। आज का लास्ट स्टॉक है सन फार्मा। पहला स्टॉक था क्लीन साइंस, लास्ट स्टॉक है सन फार्मा। दोनों यहाँ पे ट्रायंगल पैटर्न बना रहे हैं। तो एज पर ट्रायंगल पैटर्न तो ये मुझे बहुत तगड़ा कैंडिडेट दिख रहा है जो कल के दिन एक अच्छा मूव कर सकता है। क्यों मैंने बोला ऐसा ही चीज़, जस्ट because आज सारा दिन स्टॉक यहाँ पे साइडवेज ही गया था। नॉर्मली जब मार्केट एक साइडवेज जोन में होता है, आज का नहीं है, लास्ट दो दिन से यही चल रहा है। नॉर्मली जब मार्केट साइडवेज होता है तो बहुत अच्छा मोमेंटम करता है। तो हमें वेट एंड वॉच करना है, ऐसा भी नहीं कि कल ही आ, कल होने के चांसेस ज़्यादा है। अगर कल के कल ही हमने देखा कि मार्केट इस हाई के ऊपर कोई बुलिश पैटर्न बनाता है तो हम बुलिश अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। इस लेवल के नीचे मार्केट सस्टेन करता है तो हम बेरिश अपॉर्चुनिटी भी यहाँ पे देख सकते हैं। तो आज का लास्ट स्टॉक था सन फार्मा। आई होप आपको आज का पूरा वीडियो अच्छा लगे, थोड़ा डिटेल में डिस्कस करने की कोशिश किया है। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ एक छोटा सा लाइक भी करना, कमेंट मुझे ज़रूर बताना कि आप कौन से सेगमेंट में ट्रेड करते हो और आज का आपका क्या रिजल्ट निकला, प्रॉफिट हुआ ना लॉस हुआ। ठीक है, तो फिर चलिए मिलते हैं फिर अगले दिन में। Thank you very much.